Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ ये ट्रेडिशनल makeup लुक शेयर करने वाली हूँ। तो फ्रेंड, ये बिगनर फ्रेंडली makeup लुक है, फेस्टिव सीजन के लिए काफ़ी अच्छा है, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, सबसे पहले मॉइस्चराइज़र के लिए मैंने पॉन्ड्स का जेल बेस्ड मॉइस्चराइज़र यूज़ किया है, क्योंकि समर का टाइम है तो क्रीम बेस्ड मॉइस्चराइज़र थोड़े हैवी हो जाते हैं, तो जेल बेस्ड मॉइस्चराइज़र काफ़ी अच्छा वर्क करते हैं। सेकेंड प्राइमर के लिए मैंने मेबलिन का पोर प्लस मैट प्राइमर का यूज़ किया है। ये काफ़ी अच्छी तरीके से ओपन पोर्स को श्रिंक कर देता है। फ्रेंड, फाउंडेशन के लिए मैं मेबलिन फिटमी का फाउंडेशन यूज़ कर रही हूँ। शेड मैंने टू ट्वेंटी पिक किया है। ये शेड मेरी स्किन से थोड़ा सा लाइट है, क्योंकि मेबलिन के फाउंडेशन मेरी स्किन पे ऑक्सीडाइज होते हैं, तो आप भी ऐसा कर सकते हैं। अगर आपकी स्किन पर फाउंडेशन ऑक्सीडाइज होता है तो आप अपनी स्किन से एक शेड लाइट फाउंडेशन का यूज़ कीजिए, कुछ टाइम बाद वो आपके स्किन से एकदम से मैच हो जाता है। नेक्स्ट फाउंडेशन को सेट करने के लिए मेबलिन फिटमी का कॉम्पैक्ट यूज़ किया है। फ्रेंड, मैंने कंसीलर का यूज़ नहीं किया क्योंकि मुझे हैवी डार्क सर्कल की प्रॉब्लम नहीं है। ये कॉम्पैक्ट काफ़ी लाइट वेटेड है, डेली बेसिस के लिए काफ़ी अच्छा है। नेक्स्ट आईब्रोज़ को फिल करने के लिए मैं fashion कलर की आईब्रो पेंसिल का यूज़ कर रही हूँ। काफ़ी अफोर्डेबल आईब्रो पेंसिल है, काफ़ी अच्छा वर्क करती है। फ्रेंड, आज के मेकअप का स्टार प्रोडक्ट है मास्क की ये फेस पैलेट। ये काफ़ी अच्छा वर्क करती है। चार इसमें ब्लशर के आपको शेड मिल जाते हैं, काफ़ी पिगमेंटेड है। दो इसमें कॉन्टूर की शेड मिल जाते हैं, दो इसमें आपको हाईलाइटर मिल जाते हैं। काफ़ी ट्रैवल फ्रेंडली है और सबसे अच्छी बात है काफ़ी काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल प्राइस में मिल जाती है। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, आप जाके चेक कर सकते हैं। इसका हाईलाइटर भी काफ़ी ज़्यादा पिगमेंटेड है और चंकी ग्लिटर्स बिल्कुल नहीं है। इवनली सीमलेसली ये स्किन में ब्लेंड हो जाता है और काफ़ी अच्छा लगता है। और मैं इसको हाईली रिकमेंड करती हूँ, स्पेशली beginners के लिए जो नया नया मेकअप करना सीख रहे हैं। और इसी आई शेडो में से मैंने एक ब्राउन शेड पिक किया है और अपनी प्रॉपर आईलिड पे अप्लाई कर लूँगी। ये इवनली ब्लेंड हो जाता है, एज अ आई शेडो भी काफ़ी अच्छा वर्क करता है। फ्रेंड, अगर आप ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं करना चाहते, क्विक और easy makeup करना चाहते हैं तो आप इस पैलेट को ज़रूर ज़रूर ख़रीदिए। इसी में से मैंने हाइलाइटर शेड को अपने टीयर डक्ट को हाईलाइट करने के लिए यूज़ किया है। फ्रेंड, ये काफ़ी अच्छा बजट फ्रेंडली ऑप्शन है। नेक्स्ट मैं मेबलिन का कॉलोसल काजल यूज़ कर रही हूँ और एक ब्यूटीफुल सा विंग लाइनर मैं क्रिएट करूँगी। ये लाइनर भी काफ़ी अच्छा है, स्मज प्रूफ है, वाटर प्रूफ है, काफ़ी लॉन्ग लास्टिंग है और काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस में आपको मिल जाता है। आप इसे भी ट्राई कर सकते हैं। फ्रेंड, जितने भी मेकअप प्रोडक्ट मुझे अच्छे लगते हैं और प्राइस में भी अफोर्डेबल होते हैं, मैं उन्हें आपके साथ ज़रूर शेयर करती हूँ। तो फ्रेंड, नेक्स्ट मैं अपनी फेवरेट आई पेंसिल यूज़ कर रही हूँ। ये है फेसेस कनाडा का जेल आई पेंसिल और ये बहुत ज़्यादा फ्रेंड पिगमेंटेड है। आप देख सकते हैं वन स्ट्रोक में ही काफ़ी काफ़ी ज़्यादा अच्छा रिजल्ट देता है। इसके साथ एक स्मजर भी मिल जाता है। स्मजर की हेल्प से आप इवनली इसे ब्लेंड कर सकते हो काफ़ी अच्छी तरीके से। नेक्स्ट मैं मेबलिन का मस्कारा यूज़ कर रही हूँ और अपनी अपर लैश लाइन और लोअर लैश लाइन पर मैं इसे अप्लाई कर लूँगी।
तो फाइनली फ्रेंड, लिपस्टिक के लिए मैंने दो लिपस्टिक का यूज़ किया है। पहला मैं स्विस ब्यूटी की ब्यूटीफुल सा ये ब्राउन शेड की लिपस्टिक को यूज़ कर रही हूँ। काफ़ी अच्छी लिपस्टिक है, काफ़ी ज़्यादा पिगमेंटेड है। नेक्स्ट मैं कफ एंड लैशेस की जो लिप ग्लॉस है इसके ऊपर अप्लाई कर रही हूँ, थोड़ा सा पाउटी सा लुक देने के लिए। ये लिप ग्लॉस काफ़ी अच्छा है, काफ़ी पिगमेंटेड है। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, आप जाके ये चेक कर सकते हैं। और ये कलर भी बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। नेक्स्ट, ट्रेडिशनल लुक में सिंदूर का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, उसी के बाद ही आपका लुक कंप्लीट होता है। नेक्स्ट बिंदी लगाने के बाद ये लुक फाइनली कंप्लीट हो चुका है। तो friend, here is the final look. I hope आपको ये लुक पसंद आया होगा। वीडियोस पसंद आते हैं तो वीडियोस को लाइक करना, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। मिलती हूँ मैं इसी तरीके की और वीडियोस के साथ। Bye bye.